नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आज की क्लास में, जिसमें आज हम चर्चा करने वाले हैं प्रश्नावली 7.3 के हम केवल आज परिचय चर्चा करेंगे, ठीक है। किस तरह के, किस फॉर्मेट के क्वेश्चन आते हैं वो हम आज डिस्कशन करेंगे। और आज की क्लास में कोई मैं क्वेश्चन करवाने वाला नहीं हूँ, ठीक है। क्वेश्चन कोई नहीं करवाऊंगा किताब के, केवल किस प्रकार के फॉर्मेट के क्वेश्चन आते हैं वो सॉल्व करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो वो यहाँ पर आप लोग देखिए कि त्रिकोणमितीय सर्वसम्मिकाओं के उपयोग द्वारा समाकलन। अब त्रिकोणमितीय के जो सर्वसम्मिकाएं हैं, ये सर्वसम्मिकाएं आपके सामने लिखी गई हैं, इनका कैसे करें इन सर्वसम्मिकाओं का उपयोग, ये हम सीखने वाले हैं, ठीक है। और आपके जो फॉर्मेट बनते हैं क्वेश्चनों के, वो किस प्रकार के बनते हैं, sine square x, cos square x, sine cube x, cos cube x, sine four x, cos four x, और इस तरह के फॉर्मेट के क्वेश्चन बनते हैं। अभी तक आपने पिछली क्लास में जो भी क्वेश्चन किए होंगे वो आपने एक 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 घात वाले क्वेश्चन किए इस प्रकार के। साइन एक्स हो गया, उसके बाद कास एक्स हो गया, बल्कि आपने टैन स्क्वायर एक्स और काट स्क्वायर का भी आपने समाकलन किया हुआ है, ठीक है, इस फॉर्मेट के। लेकिन कभी आपने कास और साइन इनके अपने स्क्वायर या तीन घात या चार घात की इस्तेमाल किए हुए क्वेश्चन नहीं किए हैं। तो ऐसे ही फॉर्मेट हम आज की क्लास में जानने वाले हैं कि कैसे इन क्वेश्चनों को डील करते हैं, किस प्रकार से इनको हम तोड़ते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि सीधा सीधा sine square cos square, sine three x cos sorry sine cube x cos cube x, sine four x और कास फोर एक्स की घात जो है, इनका सीधा समाकलन नहीं होता है। तो फिर क्या करेंगे, फिर कुछ अलग फंडा अपनाएंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें कुछ फार्मूले जानने की ज़रूरत है कि किस प्रकार से सबसे पहले हम ये पता लगाएंगे कि कैसे इन सर्वसम्मिकाओं का प्रयोग करें, उपयोग करें। जैसे अब ये आपका साइन स्क्वायर एक्स आ गया, तो आपको साइन स्क्वायर एक्स और कास स्क्वायर एक्स इन दोनों में से कोई भी आ जाता है, तो यहाँ पर आपको एक फार्मूला दिख रहा है कास टू एक्स बराबर two cos square x minus one, one minus two sine square x. ये दो फार्मूले एक ही के हैं, कास टू एक्स के ही दोनों फार्मूले हैं। जब जिसकी आवश्यकता होगी वैसा हम तोड़ देते हैं इसको। तो सबसे पहले हम मान लीजिए ये फॉर्मेट आपको दिखा, ये फॉर्मेट दिखा, तो यहाँ पर सीधे साइन स्क्वायर वाला दिखा, तो कास टू एक्स को one minus two sine square के फॉर्मेट में चेंज कर दीजिए। किस प्रकार से समझते हैं।
Cos two x, cos two x बराबर one minus two sine square x. इसको लाएंगे इधर, इसको ले आते हैं इधर, ये हो जाएगा टू साइन स्क्वायर एक्स बराबर वन प्लस वन माइनस, ये माइनस में जाएगा, one minus cos two x. अब ये टू मल्टीप्लाई से डिवाइड में जाएगा, जो कि आएगा साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos two x बटे दो। ये आपका बन के आया साइन स्क्वायर एक्स। अब ये जो आपका बना है one minus cos two x by two, इसका हम सीधा समाकलन कर सकते हैं। आपने पीछे किया भी है cos two x, sine three x और cos four x, sine four x, कुछ भी हो जाए थीटा के रूप में सीधे हम लोग इसका समाकलन कर देते हैं। तो इस फॉर्मेट का हम सीधे इसको याद रखेंगे, सीधे सीधे याद रखेंगे साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos two x by two, सीधा। नहीं तो आपका तीन ही स्टेप का है, आप बना सकते हैं। अब ये मिल जाए आपको कास स्क्वायर के रूप में, फिर क्या करेंगे, फिर हम ये करेंगे कि इस कास टू एक्स को कास के पद में खोलेंगे, तो ये हो जाएगा कास टू, क्या है, कास टू एक्स बराबर two cos square x minus one, ये माइनस वन आपको प्लस वन में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा का, ये हो जाएगा आपका माइनस से प्लस में आएगा one plus cos two x बराबर टू कास स्क्वायर एक्स। तो यहाँ से टू को डिवाइड से मल् सॉरी मल्टीप्लाई से डिवाइड भेजेंगे तो यहाँ से निकल के आता है कास स्क्वायर एक्स बराबर one plus cos two x बटे दो। ये साइन स्क्वायर बराबर बनता है, ये कास स्क्वायर बराबर बनता है। इसे हम याद किस प्रकार से रखेंगे, याद इस प्रकार से रखिए कि साइन स्क्वायर जो एक्स है one minus cos two x by two है। एक याद रखने लायक, साइन का विपरीत कास है, तो साइन कास मतलब अलग अलग है तो माइनस लगा देना, सेम सेम है तो बीच प्लस लगा देना है, बस आपको फार्मूला याद हो गया। ठीक है, तो देखिए कोई और रास्ता नहीं है, याद तो करना ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल। अगर आपको गणित पढ़नी है, अच्छी आपको आनी चाहिए तो याद तो करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अब हमने इन, देखिए समझिए, इन दो फॉर्मेट वाले क्वेश्चनों को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, यही हमारे क्वेश्चन आज बनेंगे, कोई दूसरे नहीं बनेंगे, यही क्वेश्चन हम सॉल्व ही करवाने वाले हैं। ये जो आपके सामने दिख रहा है ना, दो दो चार दो छः और छः चार दस, बाकी और अलग से भी हम कुछ होमवर्क में देंगे, कुछ हम फॉर्मेट अपनी तरफ से सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए ये हमने बना लिया। अब हम इनकी बात करते हैं, इनकी बात करें तो इनकी बात करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको थोड़ा रफ कर देते हैं। ठीक है, इसको हम रफ कर दें।
अब आगे समझिए, अब जैसे अब जैसे मान लो आपको साइन क्यूब एक्स या कास क्यूब एक्स मिल गया तो फिर क्या करना है, फिर ये करना है कि आपको ये दो फार्मूले दिख रहे हैं, साइन थ्री एक्स बराबर three sine x minus four sine cube x दिख रहे हैं, कास थ्री एक्स बराबर four four cos cube x minus three cos x. अगर आपको साइन क्यूब एक्स दिख गया तो साइन थ्री एक्स बराबर ये फार्मूला आपको खोलना है, यानी यहाँ पर आप लिखेंगे साइन थ्री एक्स बराबर three sine x minus four sine cube x, ये आपका बनेगा। हमें केवल साइन क्यूब एक्स यहाँ से वैल्यू निकालनी, ये वैल्यू चाहिए, तो इसे लाएंगे इस साइड, इसको ले जाएंगे उस साइड, यानी ये आ रहा आपका इधर, तो जगह फोर साइन क्यूब एक्स बराबर three sine x minus sine three x, और ये आपका मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा, यानी साइन क्यूब एक्स बराबर three sine x minus sine three x by four. ये बनेगा आपका साइन क्यूब एक्स की जगह पर उठा के इसको रख देंगे, समाकलन कर देंगे। ठीक, अब मान लीजिए ये कास क्यूब एक्स आ गया तो फिर, फिर इस वाले फार्मूले को इस फॉर्मेट में खोलेंगे, यानी कि cos three x, cos three x बराबर four cos cube x, four cos cube x minus three cos x. अब इसको ला रहे हैं हम इस पर, केवल इसको ला रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका cos three x minus three cos x, three cos x बराबर फोर कास क्यूब एक्स, ये आपका मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा। ये मल्टीप्लाई से डिवाइड में आएगा तो ये आपका कास क्यूब एक्स बर, बराबर three x minus three cos x by four, ये बनेगा आपका। यानी इस कास क्यूब एक्स की जगह पर हम इस चीज को उठाकर यहाँ पर रख देते हैं और समाकलन कर देना है। समझ गए? यानी इन दो क्वेश्चनों को भी हम सॉल्व करने वाले हैं। अब आगे ये आपके sine four x cos four x ये आपको दिख रहा है, यानी कि घात में है, साइन की घात फोर एक्स कास की घात फोर एक्स। इनको तो हम क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे, ठीक है। इनको हम उसी समय क्वेश्चन में ही आपको हम सॉल्व करके बताएंगे। अब ये देखिए, ये आपके फॉर्मेट दिख रहे हैं, sine five x cos into cos three x d x, cos five x sine x into d x, cos five x into cos four x d x और sine eight x sine four x into d x. तो इनको हम कैसे डील करते हैं? इनको डील करने के लिए हम इन चार फार्मूलों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आप तो कहेंगे यहाँ पर तो टू है ही नहीं, यहाँ पर टू दिख रहा है, तो हमें टू लाने के लिए यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देना आ जाएगा और इस फॉर्मेट में हम लोग खोल देंगे। ठीक है, आप इसको एक बार याद कर लीजिए कि sine two sine A into cos B है, तो हम याद करेंगे sine A plus B plus sine A minus B, यानी कि साइन, देखिए याद कैसे करना, सबसे बड़ी बात यह है कि आप फार्मूले याद करते हैं लेकिन भूल बहुत जल्दी जाते हैं। सबसे बड़ी शिकायत बच्चों की ये रहती है। ठीक, कैसे याद करना, देखिए आप अपने दिमाग में कुछ चीज़ें, कुछ ग्राफ बना के चलिए कि हम उसको, उस फार्मूले को किस प्रकार से याद रखें। ठीक है, बाकी हम लोग जैसा हम याद रखते हैं वो हम अपना तरीका बताते हैं। क्या याद रखते हैं कि दोनों अगर अलग-अलग हैं, साइन ए है कास बी है, तो जो पहले आता है, जैसे साइन आया, जो पहले आया खुलेगा तो उसी पद में, साइन के ही पद में, लेकिन जो पहले आता है तो बीच में प्लस लगा देते हैं, बाकी आपका ये एज it is चलता है। और अगर कास पहले आ गया तो बीच में माइनस लग जाता है, बाकी आपका सब कुछ एज it is चल रहा है। यानी कि two sine into cos B है तो formula cos A plus B plus cos, sorry two sine A into cos B है तो sine A plus B plus sine A minus B याद रखेंगे। और यदि पहले कास आ गया यानी two cos A into sine B formula है तो sine A plus B minus sine A minus B याद रखना है। और यदि सेम सेम दोनों आ गए, दोनों सेम है तो कास के फॉर्मेट में तो खुलेंगे ही, लेकिन अगर कास वाला आया तो बीच में प्लस रहेगा, बाद में माइनस रहेगा, यानी ए माइनस बी रहेगा। लेकिन यही साइन का अगर आ गया दोनों तो माइनस पहले और माइनस भी बीच में लगेगा। इस प्रकार से याद रखना है। यानी कि two cos A into cos B का formula cos A plus B plus cos A minus B होगा, और two sine into sine B का फार्मूला होगा cos A minus B minus cos A plus B, ये होगा। ठीक है, तो आपको फार्मूले याद रखने ही पड़ेंगे, कोई दूसरा तरीका नहीं है। आपने सीख लिया कि कैसे इन सर्वसम्मिकाओं का इस्तेमाल हमें करना है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन में, शुरू करते हैं नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन शुरू करेंगे तो इसके लिए हम एक काम करें, इस चीज़ को रफ कर देते हैं, ठीक है। आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट इसकी ले लीजिए, बहुत ही गजब का चीज़ है, बहुत ही गजब का चीज़ है। इस तरह के अगर आपने आज की जो क्लास है, अगर आज की क्लास पूरी शुरुआत से लेकर अंत तक ले लिया तो 7.3 में कुछ बचता ही नहीं, कुछ भी नहीं बचता। सेम यही फॉर्मेट इस्तेमाल होंगे, कुछ भी नहीं बचेगा, कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों समझ में आ रहा होगा और आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अब उसके बाद हम लोग आगे शुरू करेंगे अपना कार्यक्रम। आगे कार्यक्रम शुरू करने के लिए सबसे पहले इसको हम रफ कर देते हैं। ये जो हमारे काम का नहीं है इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। हमने काम का है, काम का है, लेकिन इस समय काम का नहीं, क्योंकि हमने फार्मूले याद कर लिए, यानी एक प्रकार के फार्मूले जान लिए, अब हमारे काम का नहीं है, अब तो वो दिमाग में गए, अब वो दिमाग में गए, ठीक है, वो चले गए गूगल ड्राइव में, सेव हो गए। चलिए शुरू करते हैं अब आगे, आगे कार्यक्रम। तो क्वेश्चन जो लिखा गया है उस क्वेश्चन को ही उठाएंगे, कहीं अलग से नहीं, कहीं हम अलग से नहीं चर्चा करेंगे, ठीक है। हमारा क्वेश्चन ये है, इसको यहाँ से भी कर देते हैं। क्वेश्चन हमारा ये है कि sine square x into d x है, ये है, हमने इसको सीखा है। अभी हमने क्या सीखा दोबारा बता देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा बता देंगे। क्या था कि कॉस टू एक्स बराबर फार्मूला था साइन के पद का चाहिए one minus two sine square x. अब हम इसको लाएंगे इधर, इस चीज को इधर लाते हैं, इसको ले आते हैं इधर, यानी कि टू साइन स्क्वायर एक्स बराबर one plus cos two x. अब ये टू डिवाइड मल्टीप्लाई से डिवाइड में जाएगा, यानी साइन स्क्वायर एक्स बराबर वन, अच्छा ये माइनस रहेगा, ये आपका माइनस रहेगा, ठीक है, माइनस में जाएगा, minus cos two x by two, ये आपका बनता है, यही बनता है ना, यही बनाया भी था। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप ये ध्यान दीजिए, यहाँ पर केवल एक्स था और ये टू एक्स हो गया, यानी कि अगर यहाँ पर फोर एक्स होता तो यहाँ पर दो गुना हो जाता उसका, दो गुना होता, सीधा सा। इस प्रकार से आपको याद रखना है। यहाँ पर यदि टू एक्स करते तो ये फोर एक्स होता, फाइव एक्स रखते तो दस एक्स, दस एक्स हो जाता, ठीक है। तो ऐसा फॉर्मेट हमें याद रखना है। तो क्या है, यहाँ पर हमें उस फॉर्मेट पर लिख देना है कि साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos two x by two, ये होता है। इसका यूज हम करेंगे, तो करते हैं use one minus cos two x by two into d x. इसका हम अलग अलग समाकलन कर देते हैं इस प्रकार से, वन बाई टू ये आपका क्या है one into d x minus इसमें भी आपका वन बाई टू रहेगा cos two x d x. करेंगे इसका समाकलन आराम से भी, वन बाई टू एक का हो जाएगा x minus one by two cos two x का हो जाएगा sine two x by two, ये जो टू एक्स के पूर्णांक में है ना वो नीचे आपका आ जाता है और प्लस सी और जुड़ जाएगा, यानी ये आएगा वन बाई टू एक्स और ये हो जाएगा साइन टू एक्स बटे दो दूनी चार प्लस सी। ये होगा आपका आंसर, ये फॉर्मेट बनेगा इसका। ठीक, अब आगे ये हमने सॉल्व कर लिया। ठीक है, पहला नंबर ये आपका पहला नंबर है, समझ लीजिए। ठीक है, ये मान लीजिए आपका पहला नंबर है और ये रहा आपका दूसरा नंबर। तो दूसरे नंबर को भी हम यहीं पर सॉल्व करेंगे, इसको रफ करना पड़ेगा बस और कुछ नहीं। ठीक है, इसको रफ कर देते हैं। बहुत से नॉर्मल नॉर्मल हैं, अगर आपने आज की क्लास ले ली तो कल का जो क्लास होगा जो 7.3 सॉल्व करेंगे बिल्कुल हलवा लगेगा, रसगुल्ला वाली बिल्कुल क्लास लगेगी आपको। चलिए तो दूसरा देखते हैं, दूसरा हमें क्या दिया गया है। दूसरा नंबर हमें दिया गया है cos square x, cos square x into d x. अब इसको हमें क्या ही याद करना, क्या ही फॉर्मेट बनाए, आपके बगल में बना हुआ है, केवल आपको एक काम करना है। क्या करना है कि कास स्क्वायर एक्स ये है तो ये बनेगा वन, सेम रहेगा, बीच में प्लस आ जाएगा बस, कास टू एक्स बटे दो, ये फॉर्मेट बनेगा। बना देते हैं इसको, तो यह आ जाएगा one plus cos two x बटे दो इंटू डी एक्स। इसको भी अलग अलग हम लोग इसको समाकलन करेंगे तो वन बाई टू और ये हो जाएगा one into d x plus one by two cos two x into d x. अब इसका हम लोग समाकलन करेंगे तो वन बाई टू एक का हो जाएगा x plus one by two cos two x का हो जाएगा साइन टू एक्स बटे टू और प्लस में आपका सी और जुड़ जाएगा, तो ये आ जाएगा आई बराबर one by two x plus ये हो जाएगा साइन टू एक्स बटे दो दूनी चार प्लस सी। ये रहा आपका दूसरा वाले क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, यहाँ तक कोई समस्या हो, कोई दिक्कत हो तो आप लोग जरूर पूछ लीजिए, कमेंट जरूर करना है कि आज की क्लास आपको किस प्रकार से लग रही है। ठीक है, कैसी क्लास आपको लग रही है। चलिए आगे के क्वेश्चन हम लोग ऐसे ही सॉल्व करेंगे, फॉर्मेट बाई फॉर्मेट। तो दो तो ये आपके हो गए, एक तरह का क्वेश्चन हम और ले लेते हैं, किस प्रकार का, थोड़ा से अलग फॉर्मेट का, थोड़ा से अलग फॉर्मेट होगा, बस थोड़ा सा चेंज होगा। चेंज क्या होगा, पहले इसको हम रब कर दें, ठीक है, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम रब करें, ठीक है। तो ये करते हैं रब, ये हमने किया, रब कर दिया। अब आगे समझते हैं, इसको भी वैसे रब कर दें, क्योंकि रब इसलिए किया थोड़ा सा आप लोग दिमाग पर जोर डालें कि अब हम कैसे बनाएं, क्योंकि आपके सामने होगा तो दिमाग पर जोर पड़ेगा नहीं। थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, चेंज क्या कर रहे हैं, इसकी जगह जगह पर हम लोग कर रहे हैं सिक्स एक्स और इसकी जगह पर हम लोग कर देते हैं फाइव एक्स। केवल हमने थीटा चेंज किया है, थीटा केवल चेंज किया है। और मान लेते हैं कि आपका तीसरा क्वेश्चन है और ये आपका चौथा, ठीक है। इसको तो आप लोग होमवर्क में करेंगे, इसको आप लोग होमवर्क में करेंगे, ये हम करवाते हैं, ठीक है, ये हम करवाते हैं। ये आज इतनी स्याही क्यों दे रहा है, पता नहीं क्या बात है। चलिए कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। अभी हमने इसको किस रूप में तोड़ा था, अभी हमने इसको इस रूप में तोड़ा था कि ये साइन केवल स्क्वायर एक्स था, तो ये हो गया था one minus cos two x हो गया था। क्या हो गया था, टू एक्स बटे दो, ये होता है। लेकिन यहाँ पर केवल एक्स नहीं रहा, अब ये सिक्स एक्स हो गया। क्या हो गया, सिक्स एक्स हो गया। और जब सिक्स एक्स हो गया तो इसका दो गुना हो जाता है इधर, यानी कि बारह एक्स हो जाएगा। अब हम लोग शुरू करेंगे आगे की, ठीक है। ये आपका बनेगा, ये ऐसे याद रखना है। तो ये बनेगा आपका क्या, वन माइनस कास बारह एक्स बटे दो इंटू डी एक्स, जो कि आपका, इसको हम अलग अलग वैसा ही करेंगे, one by two one d x minus one by two cos बारह एक्स डी एक्स। समाकलन कर देंगे इसका, और क्या बचता है इसमें, ये हो जाएगा वन बाई टू, एक का तो हो जाएगा x minus one by two, cos बारह एक्स का हो जाएगा साइन बारह एक्स बटे एक्स का गुणांक जो है वो आपका नीचे आ जाएगा और प्लस सी, यानी कि आएगा one by two x minus, ये हो जाएगा साइन बारह एक्स बटे चौबीस, बारह दूनी चौबीस प्लस सी, ये बनेगा आपका। ठीक है, इसको आप लोग घर में ट्राई कीजिएगा, उसके बाद क्या आंसर आता है ये हमें कमेंट्स बॉक्स में पिन कीजिएगा। ठीक है, इसकी फोटो आप लोग व्हाट्सअप कर दीजिएगा, हम चेक कर लेंगे कॉपी में लगाने के बाद। ठीक है, चलिए, तो हमने कहाँ तक शुरू किया, कहाँ तक किया, अभी एक ही फॉर्मेट तो किया है, अभी तीन घात वाले पड़े हैं। अब हम लोग तीन घात वाला करेंगे, इसके लिए पहले आप इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम लोग तीन घात वाला करेंगे। ठीक है, अब इसको हम करते हैं रफ, अब इसको हम करते हैं रफ। ठीक है, थीटा के रूप में कुछ भी बने आपको थीटा का दो गुना कर देना है, बस इतना ही करना है ऐसे फॉर्मेट में। ठीक है, अब दो घात के बाद आपके तीन घात वाले आ गए, तीन घात वाले आ गए, तो इनको कैसे किया जाए। देखिए चार नंबर तक हमने कर लिया, ये आपका पांचवा नंबर है, ये आपका छठा नंबर है। ठीक है, तो पांचवा नंबर जो आपका लिखा गया है वो आपका क्वेश्चन क्या दिख रहा है, साइन क्यूब। क्या दिख रहा है, इसको पूरा सवाल लिखेंगे sine cube x into d x. बस केवल आप बोर्ड में देखते जाइए, आपको कुछ नहीं करना है और इधर उधर नजर नहीं करना है। ठीक है, देखते जाइए क्या करेंगे। अभी हमने आपको इसका फार्मूला बताया था, क्या था फार्मूला, साइन थ्री एक्स का फार्मूला ये था कि four sine x minus three sine x, यहाँ तक पर था थ्री, क्या बात है आज, three sine x minus four sine cube x, ये था। हमें केवल क्यूब एक्स का मान निकालना था, साइन क्यूब एक्स का, तो इसको हम लोग लाएंगे इधर और ये जाएगा इधर, तो ये हो जाएगा फोर साइन क्यूब एक्स बराबर थ्री साइन एक्स minus sine cube x, sine three x एक प्रकार से, और ये आपका फोर डिवाइड से मल्टीप्लाई से डिवाइड में चला जाएगा, यानी साइन क्यूब एक्स बराबर निकल के आएगा थ्री साइन एक्स माइनस ये, हम्म, ठीक है, ये हो जाएगा आपका साइन थ्री एक्स बटे चार, ये आपका बन के आता है, ये फॉर्मेट बनेगा, यानी इसकी जगह पर ये हम यूज करने वाले हैं, कर देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आएगा आपका आई बराबर three sine x minus sine cube sine three x बटे फोर इंटू डी एक्स। इसको हम ले लेंगे बाहर, वन बाई फोर आपका आ जाएगा बाहर, बचता आपके पास three sine x minus sine three x और ये हो जाएगा डी एक्स। इसका समाकलन करेंगे तो one by four three sine x का हो जाता है माइनस का cos x, three sine x का माइनस का cos x minus sine three x का इसका भी हो जाएगा माइनस का कास थ्री एक्स बटे तीन, ये आपका आएगा और प्लस सी और आपका जुड़ जाएगा, ये आपका माइनस का है। अब ये वन बाई फोर को अंदर अगर हम मल्टीप्लाई करें तो माइनस का तीन बटे चार कास एक्स, तीन बटे चार cos x minus minus plus और एक बटे बारह, एक बटे बारह cos three x plus C, ये आपका आएगा। एक मज़ेदार बात बताएं क्या? <laughs> क्या है मज़ेदार बात? इसको हम दूसरा मेथड भी सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा मेथड, ये तो आपका फर्स्ट मेथड था, ये आपका फर्स्ट मेथड था। अब सेकंड मेथड से क्या करेंगे, हमें क्वेश्चन दिया गया है आई बराबर sine cube x d x. दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये जानते हैं, दूसरा तरीका हम लोग जानेंगे। तो जानने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहला काम, सबसे पहला काम ये होगा कि इस साइन क्यूब को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं क्या, sine square x into sine x d x, बिल्कुल लिख सकते हैं। तीन घात है, दो घात ये रही, एक घात ये रही। आप कहेंगे बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही है। तो फिर आगे हम क्या करें, इस साइन स्क्वायर को हम one minus कास स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं क्या? ये भी सही बात है आप कहेंगे, और है भी बिल्कुल सही, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा बराबर वन माइनस का स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर इस कास एक्स का अवकलन दिख रहा है साइन एक्स, इसका मतलब है कि यहाँ पर हम मान सकते हैं प्रतिस्थापन विधि पुरानी वाली, घूम के हम आएंगे पुरानी वाली ही विधि पर, प्रतिस्थापन ही चलता रहेगा पूरे समाकलन में, बस थोड़ा सा घुमा कर क्वेश्चन दिया जाता है ताकि सीधे ना कर पाए। तो ये हो जाएगा आपका कास एक्स बराबर टी, तो कास एक्स का अवकलन होता है माइनस का साइन एक्स और एक्स का dx बराबर dt, तो dx बराबर dt अपान माइनस का साइन एक्स, ये आया। अब इसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो one minus t square sine x, x की जगह पर dt अपान dt अपान माइनस का sine x, sine x sine x cut जाएगा तो आपके पास बचता ये माइनस बाहर one minus t square d t. अब इसका हम समाकलन करेंगे तो माइनस तो आपका बाहर ही है, वन का हो जाएगा t minus sine square t है। अब साइन स्क्वायर टी का क्या हो जाता है, सॉरी साइन स्क्वायर टी तो है, तो साइन की पावर तीन बटे तीन प्लस सी। अब यहाँ पर थोड़ा सा क्या करेंगे, इस माइनस का अंदर गुणा करा देंगे। जब माइनस का अंदर गुणा कराएंगे तो टी का हम मान भी रख देंगे, टी की वैल्यू ये रही, तो ये हो जाएगी cos t minus minus plus, और ये आ जाएगा कास तीन घात है तो तीन घात एक्स बटे तीन प्लस सी, ये इसका आंसर होगा। अब आप कहेंगे इसमें आंसर ये आ रहा था, इसमें आंसर ये आ रहा, ये तो मेल ही नहीं खा रहा, बिल्कुल मेल नहीं खा रहा। आपको मेल खवाना है। <laughs> कैसे मेल खवाएंगे? इस कास थ्री एक्स की जगह पर, कास थ्री एक्स की जगह पर हम क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे? आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, कास थ्री एक्स की जगह पर क्या लिखेंगे। अभी हमने एक फार्मूला आपको बताया था, क्या फार्मूला था आप फार्मूला देखिए, जैसे ये साइन थ्री एक्स है, हमने कास थ्री एक्स का फार्मूला बताया था, ये था आपका फार्मूला। कहाँ पर लिख दें इसको, यहीं पर लिख देते हैं, कास थ्री एक्स बराबर four cos cube x minus three cos x.
इसको आप इस जगह पर रखकर देखिए, घूम के यहीं आ जाएंगे। तो हमें ये बताइए कि आपको कौन सा मेथड सही लगा, फर्स्ट मेथड या सेकंड मेथड? अपनी बताएं। <laughs> ये वाला। और आगे हम करने ही वाले हैं इसी से, इसी से आगे भी हम करेंगे, इस मेथड का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। आप चाहें तो इसका यूज कर सकते हैं, सबसे आसान ये लगता है, तो आगे हम करेंगे ही इसी मेथड से, इस मेथड का ही यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आपको घबराना नहीं है, इसका आप लोग कर सकते हैं, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। आप इसका इस्तेमाल कीजिए या इसका इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। तो आपका पांचवा नंबर तो हो गया, छठे नंबर की बात करेंगे, उसके लिए आप इसको नोट कीजिए और उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाकी हम आगे चर्चा तो करेंगे ही करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर हर तरह के फॉर्मेटों का इस्तेमाल करना है, ठीक है। हर तरह के फॉर्मेटों का हम लोग इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि यहाँ पर अभी ये दिख रहे हैं, ये दिख रहे हैं, और भी अलग तरह के हम लोग लेंगे, ठीक है। चलिए, तो इसका हम रफ कर दें, इसको हम करते हैं रफ, इसको हम रफ कर देते हैं अब, क्योंकि अब तो ये हमारे काम का रहा नहीं। आपने इसको नोट कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है। और चलते हैं आगे। आगे शुरू करने के लिए थोड़ा सा एक मिनट लगेगा। चलिए, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः क्या है, एग्जाम्पल चल रहे हैं आपके एक प्रकार से। हमें क्वेश्चन दिया गया है cos cube x, cos cube x into d x, ठीक है। हमने फार्मूला आपको क्या बताया, हमने अभी फार्मूला लिखा भी था इस जगह पर, जो कि था cos थ्री एक्स का। cos थ्री एक्स का फार्मूला ये था, four cos cube x minus three cos x, ये था। यहां से cos क्यूब एक्स की वैल्यू हम निकाल लेंगे, उठाकर ऊपर रख देंगे, ये आपका माइनस से प्लस में आएगा, तो ये हो जाएगा cos three x plus three cos x बराबर फोर कास क्यूब एक्स। ये आपका मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा, यानी यहाँ से कास क्यूब एक्स बराबर बनता क्या है, क्या बनेगा, cos three x plus three cos x by four. ये फॉर्मेट आपका बन के निकल के आता है। इसका यूज यहाँ पर करते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, हम लोग कर लेंगे। तो ये हो जाएगा समाकलन cos three x, cos three x लिखेंगे, three x plus three cos x by four into d x. अब ये तो आपका अचर पद है ना, तो इसको आप बाहर ले लीजिए वन बाई फोर और अलग अलग कर दें, कर सकते हैं बिल्कुल। तो ये हो जाएगा cos three x, cos three x into d x plus one by four, ये थ्री भी तो आपका अचर ही पद है तो थ्री बार ले लेंगे और बचता केवल cos x into d x. कर देते हैं समाकलन। तो ये आएगा one by four, cos three x का हो जाता है साइन थ्री एक्स और बटे में आ जाएगा आपका थ्री, ये रहा आपका इसका, और प्लस वन, ये थ्री बाई फोर लिख दें सीधे सीधे, सीधा थ्री बाई फोर लिखें, थ्री बाई फोर, और कास थ्री एक्स का हो जाएगा sine three x plus c और जोड़ देंगे। अब इसका आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो जाएगा साइन थ्री एक्स बटे चार तिहाई बारह प्लस तीन साइन एक्स बटे चार प्लस सी, ये होगा आपका सिक्स नंबर का। इसका भी सेकेंड मेथड देख लेते हैं। ये तो आपका फर्स्ट मेथड है, फर्स्ट मेथड, ठीक है। अब देखते हैं इसका सेकेंड मेथड। यहाँ पर क्वेश्चन लिखेंगे, क्या दिया गया है, कास क्यूब एक्स है, cos cube x into d x. इसको सॉल्व करेंगे सेकंड मेथड से, और आपको कमेंट्स करके बताना है कि आपको कौन सा मेथड अच्छा लग रहा है। अब इसको हम तीन, यहाँ पर तीन घात है तो इसको हम दो घात और एक घात में तोड़ दें, यानी कि कास स्क्वायर एक्स और cos x into d x कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अब कास स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख देते हैं, one minus sine square x, ये भी हम कर सकते हैं, और कास एक्स डी एक्स, क्योंकि आपको पता है कास स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta होता है। और यहाँ पर साइन एक्स का अवकलन दिख रहा है बगल में, इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पर माना साइन एक्स बराबर टी, साइन एक्स का अवकलन हो जाएगा कास एक्स, एक्स का डी एक्स बराबर डी टी, तो डी एक्स बराबर d t upon cos x, ये आएगा, हमें प्राप्त होगा। अब इसको हम रखेंगे वन माइनस टी स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका कास एक्स डी एक्स की जगह पर d t upon cos x, cos x के कास एक्स कट जाएगा, बचेगा हमारे पास केवल ये, यानी कि one minus t square into d t. अब इसका हम करेंगे समाकलन, तो वन का तो हो जाएगा टी, टी स्क्वायर का हो जाएगा तीन घात बटे में तीन प्लस सी, बस केवल आपको टी का मान रख देना और कुछ नहीं करना। टी का मान ये रहा, टी हो जाएगा साइन, क्या हो जाएगा, हम्म, हाँ ये कितना आ जाएगा आपका साइन, यहाँ पर टी का मान ही तो रखना है इस जगह पर, तो sine x minus sine cube x upon three plus c, ये आपका बनेगा। अब यहाँ पर भी आप कहेंगे यहाँ पर तो ये है और यहाँ पर ये है, मेल नहीं खा रहा, तो मेल आपको खाना है, खिलाना है। क्या खिलाना है, यहाँ पर इस जगह पर का साइन क्यूब एक्स की जगह पर आपको किस फार्मूले का इस्तेमाल करना था, साइन थ्री एक्स। वैसे यहाँ पर कुछ मिस्टेक हुई है हमारे ख्याल से, क्या हम्म, देख लेते हैं एक बार। ये आपका सेम टू सेम है, साइन को हमने माना है, ठीक है, साइन को हमने माना और ये आपका कट जाएगा। तो मिस्टेक कहाँ है, कुछ भी नहीं, कोई मिस्टेक नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल राइट है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। चलिए, तो उम्मीद है बच्चों कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। फर्स्ट मेथड ये रहा, सेकेंड मेथड ये रहा। अब आपको, अब आपको बताना है कि कौन सा मेथड आपका, आपको सही लगा, ठीक है। तो हमने यहाँ तक तो सॉल्व कर लिया, अब बच जाता है आपका ये, इस वाले को भी हम सॉल्व करेंगे, लेकिन अभी नहीं, पहले इनको सॉल्व करते हैं। इनको सॉल्व करने के बाद इसको हम देखेंगे, ठीक है। तो इसको आप लोग रब कर, सॉरी, इसको आप नोट कीजिए और इसकी स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं। उसके बाद हम आगे का कार्यक्रम बढ़ाएंगे। तो इसको रब कर दें अब, ठीक है, इसको हम करते हैं रब। अच्छा, इसका मेन मकसद क्या है इसको अभी न बताने का, इसका मेन मकसद ये है कि ये थोड़े से बड़े हैं, थोड़े से लॉन्ग पड़ जाते हैं, इसकी वजह से अभी जगह की शॉर्टेज चल रही है। जब हम इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर चुके होंगे तो इनको रब करके आपको हम बता देंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन हम लोग इसी को उठा लेते हैं, इसी क्वेश्चन को उठा लेते हैं और इसको हम, अच्छा हमने होमवर्क नहीं दिया और एक तरह का, एक अलग तरह का हमने क्वेश्चन भी यूज नहीं किया, तो अलग तरह के क्वेश्चन यूज कर लेते हैं। उसका हम नाम दे देते हैं क्वेश्चन नंबर सात, ठीक है। और ये हो जाएगा sine क्यूब, इस x की जगह पर हम क्या ले लें, मान लीजिए यहाँ पर हम ले लेते हैं फोर एक्स, ये रहा आपका, और एक नंबर और लेते हैं आठवां नंबर, वो होगा कास के रूप में, कास क्यूब एक्स नहीं, एक्स तो हम कर चुके हैं, यहाँ पर ले लेते हैं फाइव एक्स डी एक्स। ये तो आपका हो जाएगा होमवर्क में, इसको आप खुद यूज कीजिएगा, ठीक है, आपको इसको लगाना है, हम ये बता रहे हैं। तो आपको फार्मूला यूज है कि फार्मूला याद है कि नहीं? नहीं याद तो कोई दिक्कत नहीं लेनी है, दो स्टेप बढ़ा लीजिए थोड़ा सा, क्या दिक्कत जाता है। कैसे बढ़ाना है आपको पता है कि ये साइन थ्री एक्स होता है, लेकिन इस बार एक्स के रूप में आपको ये फोर एक्स दिख रहा है, तो यहाँ पर कर देना फोर एक्स, और इसका फार्मूला आपका खुलेगा three sine x, three sine x के रूप में आपका ये रहा four x minus four sine cube x, x के रूप में आपका क्या चल रहा है फोर एक्स, तो ये हो जाएगा फोर एक्स। इसको हम ले लेंगे इधर, इसको ले लेंगे इधर, ठीक है, तो ये इधर आ जाएगा, यानी four sine cube four x बराबर थ्री साइन फोर एक्स, और ये हो जाएगा चार तीन बारह माइनस का साइन बारह एक्स। ये आपका डिवाइड से मल्टीप्लाई से डिवाइड में जाएगा, तो ये रहा आपका मल्टीप्लाई से आया डिवाइड में, ये फॉर्मेट आपका बन जाता है। इसकी जगह पर इसको हम रख देंगे, कोई समस्या कोई प्रॉब्लम हुई क्या? बिल्कुल नहीं। चलिए रखते हैं, तो ये रखेंगे three sine four x minus sine बारह एक्स बटे में चार इंटू डी एक्स। इस चार को बाहर लीजिए, इस चार को ले लेते हैं बाहर, तो हमारे पास बचता क्या है, three sine four x minus sine बारह एक्स पूरे का समाकलन करेंगे डी एक्स, कर देते हैं इसका समाकलन, ये हो जाएगा वन बाई फोर, इसका हो जाएगा थ्री तो आपका एच टी लिखा रहेगा, साइन फोर एक्स का माइनस का कास फोर एक्स बटे फोर ये आएगा माइनस, और साइन बारह एक्स का हो जाएगा माइनस का कास बारह एक्स बटे बारह, और प्लस सी। अब इस वन बाई फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, अंदर मल्टीप्लाई करते ही हमारे पास बनेगा, क्या बनेगा, यहाँ पर बन जाएगा वन, कितना हो जाएगा, देखिए ये तीन बटे बारह, सॉरी चार चार सोलह है, बारह कहाँ से आ जाएगा, सोलह माइनस का cos four x minus minus plus बारह चौक अड़तालीस, यानी कास बारह एक्स बटे अड़तालीस प्लस सी, ये आपका बन के आएगा। इसका ये तो फर्स्ट मेथड था, ये फर्स्ट मेथड है, सेकेंड मेथड आपको इस्तेमाल करना है, समझ गया कि नहीं। सेकेंड मेथड जो कि इससे थोड़ा आसान पड़ जाता है, ये आपको हम होमवर्क में दे रहे हैं, इसको लगाइए और इसको आप जिस मेथड से लगाना चाहें उस मेथड से लगा लीजिए, वैसे तो दोनों मेथड से लगा लीजिए और भी ठीक रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट, ये कंप्लीट। आ जाते हैं इन वाले फॉर्मेट में, इन जैसे क्वेश्चनों को हम किस प्रकार से डील करते हैं वो हम जानेंगे, ठीक है। आप इसको नोट कीजिए, कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए आप इसकी स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा ताकि आपके लिए आगे चलकर काम आएगी, ठीक है। चलिए तो हम लोग करते क्या है, अब इसको करते हैं रफ, इसको कर देते हैं रफ, आपने इसको नोट कर लिया होगा। चलिए शुरू करते हैं आगे, आगे ले लेते हैं इस वाले नंबर को। हमने कहाँ तक, आठ नंबर तक किया, ये आपका रहेगा नौ नंबर, ये रहेगा आपका दस नंबर, ये आपका ग्यारह नंबर और ये हो जाता है बारह नंबर। तो नौ नंबर को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो नौ नंबर को किस प्रकार से हम लोग सॉल्व करते हैं, हमारे पास दिया गया है sine five x into cos three x d x. तो हमारे पास जो फार्मूला है ना, वो sine A plus sine A into cos B का नहीं है, two sine into cos B का है। तो उसके लिए हमें ये करना होगा कि इस वाले में दो से गुणा और दो से भाग कर देते हैं, ये आपको याद रखना है। जब आपको ऐसा फॉर्मेट मिले तो दो से ये रहा भाग और ये रहा आपका गुणा into cos three x d x, ठीक है। दो से गुणा हुआ भाग इसलिए किया ताकि हमारा एन, हमारा जो है सूत्र जैसा ये फॉर्मेट बन जाए, ताकि हम उस फार्मूले का यूज कर सकें। और भाग हमने इसलिए दिया क्योंकि इस क्वेश्चन के सेहत हमें कुछ फर्क भी नहीं पड़ना चाहिए, कुछ अलग से कर रहे हैं तो कुछ फर्क नहीं पड़ना चाहिए। जैसे यहाँ पर आपने दो का मल्टीप्लाई दो का डिवाइड किया, दो से दो कट जाएंगे, अभी भी क्वेश्चन वही लिखा हुआ है जो पहले लिखा था, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम फार्मूले को लिख दें ताकि आप दोबारा रिवाइज हो जाए। Two sine A into cos B, क्या था formula, sine A plus B plus sine A minus B, ये था। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे किताब में तो एक्स वाई लिखा गया है, हम यहाँ पर ए और बी यूज कर रहे हैं। इसका ए और बी यूज करने का बहुत बड़ा कारण है। कारण ये है कि जब हम नाइन्थ में पढ़ रहे थे ना, ये फार्मूले नाइन्थ में मिल गए थे, अभी तो हटा दिए गए, नाइन्थ से पूरा त्रिकोणमिति ही हटा दी, ट्रिग्नोमेट्री ही पूरा हटा दिया गया है। और हाई स्कूल में से भी ये, ये के ये जो फार्मूले दिख रहे हैं ना, ये हाई स्कूल से भी हटा दिए गए, सीधे इलेवेंथ में कर दिए गए हैं, वहाँ जाके आपको ये मिलते हैं, और नाइन्थ में तो है ही नहीं। तो जब हम पढ़ते थे, जब हमने हाई स्कूल किया था, तब ये हमको नाइन्थ से ही मिल गए थे, और वहाँ पर किताब में ए और बी करके ही याद थे, तो हमें ए और बी से याद ही है, <laughs> तो हमें फॉर्मेट भी हम वही यूज कर लिए, ए और बी। बाकी एक्स वाई यूज करने से कोई दिक्कत नहीं है ना, ए और बी से याद नो, वो ए और बी का यूज करने से कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। आपका फार्मूला सेम है, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसका इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले हमें करना होगा आई बराबर एक बटे दो, ये फॉर्मेट यूज कर देते हैं, तो हो जाएगा साइन ए प्लस बी, मतलब पाँच एक्स और तीन एक्स को जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ एक्स, बीच में रहा plus sine A minus B, मतलब पाँच एक्स से तीन एक्स जाएगा तो हो जाएगा टू एक्स पूरे का डी एक्स। हो गया यूज, कोई परेशानी हुई? कोई परेशानी नहीं। अब आगे देखें, एक बटे दो, इसका करेंगे समाकलन, तो समाकलन कर देते हैं। साइन एट एक्स का हो जाएगा माइनस का कास आठ एक्स बटे आठ, साइन टू एक्स का हो जाएगा माइनस का कास टू एक्स बटे दो प्लस सी। अब ये वन बाई टू का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा माइनस का कास आठ एक्स बटे आठ दूनी सोलह माइनस cos two x बटे दो दूनी चार प्लस सी, ये है छोटा सा बिल्कुल। इस तरह के इन क्वेश्चनों को हम लोग सॉल्व करते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर तो आपको दो मिले, आपको क्वेश्चन में sine five x cos three x, हो सकता है साइन टू एक्स मिल जाए, कास टू एक्स मिल जाए, कुछ भी मिल सकते हैं, तीन तीन के मिल सकते हैं, चार चार के मिल सकते हैं। ऐसे ही हम लोग उनको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये आपका नाइन्थ नंबर हो गया। टेंथ नंबर और देखते हैं, तो टेंथ नंबर को हम लोग इसको रब करना पड़ेगा क्या? हाँ शायद रब करना पड़ेगा, ठीक है। आप इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम आगे का प्रोग्राम शुरू करेंगे, ठीक है। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मात्र कुछ सेकंड का ब्रेक ले लेते हैं ताकि आपको भी कुछ रिलैक्स मिल जाए, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। इस नाइन्थ नंबर को मेटते हैं, टेंथ नंबर में चलेंगे, उस फॉर्मेट को भी हम आराम से सॉल्व करेंगे, बिंदास, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए दस नंबर में हमें दिया गया है दस नंबर, ये दिया गया है आई बराबर, पूरा क्वेश्चन पूरा फुल लिखते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा cos five x into sine x d x. तो इसका हम फॉर्मेट बनाने के लिए इसमें भी दो से मल्टीप्लाई या दो से डिवाइड करना ही होगा। तो यहाँ पर आएगा आई बराबर वन बाई टू, ये हो गया आपका डिवाइड और ये हो गया multiply, cos five x into sine x d x. अब इसको अभी हम फार्मूला लिख दें ताकि आपको थोड़ा सा याद आ जाए कि क्या था formula, cos A into sine B, ये फार्मूला था। और इसका फार्मूला था sine A plus B, sine A plus B, cos पहले हो तो यहाँ पर माइनस लगाते हैं, बाकी आपका सेम फॉर्मेट चलता है। ये है आपका सूत्र, इसी के सहारे हम लोग इसको तोड़ेंगे। तो यहाँ से आएगा आई बराबर एक बटे दो समाकलन two sine A into cos B, two sorry cos A into sine B है तो साइन ए प्लस बी, तो यहाँ पर लिखेंगे साइन ए प्लस बी मतलब पाँच और ये एक एक्स, तो हो जाएगा छः x minus sine A minus B, यानी पाँच एक्स से एक एक्स जाएगा तो आपका बचेगा फोर एक्स पूरे का डी एक्स। अब इसका हम लोग समाकलन कर देते हैं, तो ये हो जाएगा वन बाई टू साइन छः एक्स का हो जाएगा माइनस का कास छः एक्स बटे छः माइनस साइन फोर एक्स का हो जाएगा माइनस का कास फोर एक्स बटे फोर प्लस सी। तो ये हो जाएगा एक बटे दो का अंदर गुणा करा दीजिए, झंझट खत्म हो जाएगी। तो ये हो जाएगा माइनस का कास सिक्स एक्स बटे छः दूनी बारह minus minus plus cos four x बटे चार दूनी आठ प्लस सी। ये रहा आपका दसवां फॉर्मेट का आंसर। ठीक है, क्वेश्चन इसलिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि इस फॉर्मेट के क्वेश्चन आपको तो किताब में मिलेंगे, ये किताब से हटके हैं, ये किताब से हटके हैं। ठीक है, किताब में शायद आपको ये क्वेश्चन जरूर मिलेगा, ये आपको किताब में मिलेगा। ठीक है, तो दसवां नंबर हमने कर लिया। अब ग्यारहवें नंबर की तरफ बढ़ते हैं। ग्यारहवें नंबर के लिए आप इसको नोट कीजिए, उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे। और उम्मीद है बच्चों आपको समझ में आ रहे होंगे, एक एक चीज आपको समझ में आ रही होगी। समझ में ना आ रही हो तो आप कमेंट्स जरूर कीजिएगा। आप लोग कमेंट्स नहीं करते, सबसे बड़ी बात है, कमेंट्स जरूर कीजिए। ठीक है, कि आपको क्लास कैसी लग रही, आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ये आपको जरूर करना है, कमेंट्स करना है। ठीक है, आप लाइक शेयर करिए या ना करिए, इससे कोई लेन देन नहीं। हमें बताइए कि आपको क्लास कैसी लगी, आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। शेयर लाइक सब्सक्राइब छोड़िए, आप करिए या ना करिए, ठीक है, कोई समस्या नहीं होगी हमें। चलिए आप लोग केवल पढ़ते रहिए, बस इतना ही हमारे लिए बहुत है। केवल आप मन लगा के पढ़िए, हमारे लिए हमें चाहिए ही और क्या। <laughs> ठीक है, चलिए दसवां नंबर हमने सॉल्व किया, आपने इसकी स्क्रीनशॉट ले ली। उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे ग्यारह नंबर, इसको रब कर दें। ग्यारह नंबर हम लोग शुरू करते हैं। तो ग्यारह नंबर में हमें दिया क्या गया, ये रहा, ये फॉर्मेट है आपका ग्यारह नंबर। क्वेश्चन पूरा लिखेंगे, cos five x, cos five x, cos four x, cos four x into d x. दो से गुणा और दो से भाग करेंगे तो ये रहा आपका भाग और ये रहा आपका गुणा, cos five x into cos four x into d x. इसका पहले हम आपको फार्मूला लिख दें ताकि आपको रिवाइज हो जाए। क्या था, two, two cos A Two cos A into cos B. Formula था cos A plus B plus cos A minus B, ये था। इसके सहारे हम इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। जल्दबाजी आपको नहीं करना है, जल्दबाजी में अगर आप हो स्पीड बढ़ा लीजिए, आराम से आप लोग जल्दबाजी करिएगा, ठीक है। जल्दी जल्दी समझिए और उसके बाद जाइए। आराम से पढ़ने वाले बच्चे आराम से पढ़ें, पूरा हंड्रेड परसेंट दिमाग में ले। तो one by two, two cos A into cos B, तो कास ए प्लस बी हो जाएगा। कास ए प्लस बी मतलब पाँच एक्स चार एक्स, तो ये हो जाएगा नौ x plus plus cos A minus B, पाँच से चार जाएगा तो केवल और केवल एक्स बचेगा और ये हो जाएगा डी एक्स। अब इसका हम समाकलन करेंगे तो वन बाई टू, इसका समाकलन करेंगे तो कास नौ एक्स का हो जाएगा साइन नौ एक्स बटे नौ plus sine x plus C. One by two का अंदर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा साइन नौ एक्स बटे नौ दूनी अट्ठारह प्लस साइन एक्स बटे दो प्लस सी। ये होगा आपका ग्यारह नंबर के फॉर्मेट का क्वेश्चन, ठीक है। अब आप इसको नोट कर लीजिए और इधर हो सकता है क्या, प्रयास करें एक बार कहें तो, चलिए कर लेते हैं, शायद लग जाए। तो बारह नंबर आपका ये रहा, बारह नंबर को हम इधर नोट करते हैं, ये हो जाएगा आपका बारह नंबर, जो कि हमें दिया गया है आई बराबर साइन आठ एक्स साइन फोर एक्स। यहाँ पर लिखेंगे साइन आठ x into sine four x d x. दो से गुणा और दो से भाग हमें करना ही पड़ेगा क्योंकि हमें क्वेश्चन को इस फॉर्मेट के जैसा बनाना ही है, बिना बनाए नहीं बनेगा। तो ये हो जाएगा टू साइन आठ x into sine four x d x. तो ये हो जाएगा आई बराबर वन बाई टू। पहले हम पहले हम सूत्र लिख दें ताकि आपको थोड़ा सा याद आ जाए। वैसे तो इधर लिखा हुआ है लेकिन थोड़ा सा याद आ जाए कि वो दूसरा था। Two sine A into sine B, ये था, सेम फॉर्मेट चल रहा था, बस क्या बदलाव था, बदलाव ये था कि कास, ये हो जाएगा cos A minus B, A minus B plus की जगह पर माइनस, प्लस की जगह पर माइनस, अब इस माइनस की जगह पर प्लस हो जाएगा।
cos A plus B, ये आपका फार्मूला था। इस फार्मूले के सहारे इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आई बराबर one by two integration cos A minus B, यानी आठ एक्स से चार एक्स घटाएंगे तो आएगा चार x minus cos A plus B, यानी आठ और चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा बारह एक्स पूरे का डी एक्स, ये होगा। अब इसको हम समाकलन कर देते हैं, एक बटे दो कास फोर एक्स का हो जाएगा साइन फोर एक्स बटे फोर माइनस कास बारह एक्स का हो जाएगा साइन बारह एक्स बटे बारह प्लस सी। बस इस एक बटे दो का अंदर मल्टीप्लाई करना है बस, और कुछ नहीं करना। ये हो जाएगा साइन फोर एक्स बटे चार दूनी आठ माइनस साइन बारह एक्स बटे बारह दूनी चौबीस प्लस सी। ठीक है, आपको दिख रहा कि नहीं दिख रहा? दिख रहा होगा वैसे पूरी तरह से। ठीक है, तो हमने ग्यारह और बारह ये दोनों, ये चारों फॉर्मेट हमने कर लिया। अब कुछ होमवर्क में हो जाए। <laughs> हर फॉर्मेट में हमने आपको एक या दो क्वेश्चन होमवर्क में दिया है। ठीक है, आप उनको ट्राई जरूर करना है और इसमें भी आपको होमवर्क में ही दे देते हैं यहाँ पर। चलिए बारह हो गया, ये हो जाएगा आपका तेरह नंबर जो कि आपका रहेगा। क्या हो जाता है, हम्म, साइन वाला पहले दे देते हैं, sine four x into cos, cos, three x into d x. ठीक है, ये हमने दे दिया, एक ये हो गया। और उसके बाद चौदह नंबर, चौदह नंबर दे देते हैं, कास पहले आ जाए हो सकता है, तो cos ninth x into sine four x into d x, ये दोनों आपके होमवर्क में रहेंगे, ये दोनों आपके होमवर्क में हो जाते हैं। अब इधर देखिए पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर आपका होमवर्क में रहेगा, जो कि आपका क्वेश्चन रहेगा, हम्म, कास वाला। ठीक है, ये तो थे इसके पहले जो हमने सॉल्व किए थे ये वाले, इसके फॉर्मेट के ये रहे, इसके फॉर्मेट के अब ये आगे लिख रहे हैं। तो ये हो जाएगा cos ninth x cos four x into d x. और सोलह नंबर आपका ये रहा sine five x into sine two x d x. और ये दोनों आपको होमवर्क में करना है, ठीक है। और उसके बाद चलिए हमने यहाँ तक कर लिया। अब ये दो फॉर्मेट आपके बनते बचते हैं, हमने कहा था इनको सबसे लास्ट में करेंगे, सबसे लास्ट में आ गई इनको करने की घड़ी, ठीक है। तो इसको पूरा पूरा रब कर देंगे, एक बार आप इसकी इसके साथ ले, ले लीजिए ताकि कुछ भी मिस ना हो, ठीक है। मिस ना होने के लिए आप लोग इसको बैक भी करके आप लोग देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। मेट भी जाता है तो कोई समस्या नहीं है, केवल हम जो कर चुके हैं उसको हम रफ कर रहे हैं, जो हम फॉर्मेट कर चुके हैं उनको हम रफ कर रहे हैं, और दो ही फॉर्मेट बचे हुए हैं। इन दो फॉर्मेट को हम आराम से बिंदास सॉल्व करेंगे, ज़्यादा जल्दबाजी आपको नहीं करनी है। जल्दबाजी करना हो तो आप लोग स्पीड बढ़ा लीजिए, आपको ऑप्शन दिया जाता है ताकि आप जल्दी से जल्दी कर सकें, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं इस फॉर्मेट को, जो आपका नंबर कौन सा था, सत्रह नंबर, ये आपका सत्रह नंबर फॉर्मेट है, दिया गया है sine four x into d x, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब आगे इसको देखिए किस प्रकार से इसको कर सकते हैं। इसको करते हैं साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं बिंदास, क्योंकि दो की पावर दो यानी चार ही तो हो गया। अब ये आपका साइन स्क्वायर मिला, इस साइन स्क्वायर को हमने किस प्रकार से डील किया था, कैसे डील किया था, इसको हमने लिखा था one minus cos two x बटे दो, केवल साइन स्क्वायर था तब, और यहाँ पर तो होल स्क्वायर लगा है इंटू डी एक्स। कहाँ से आया ये? ये आया यहाँ से, देख लीजिए, शायद भूल गए हूँ। कास टू एक्स बराबर one minus two sine square x, इसको हम इधर लाते हैं, इसको इधर ले जाते हैं, यानी कि टू साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos two x और साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos two x by two, ये बनता है कि नहीं?
यही हमने रखा है यहाँ पर। अब इसका होल स्क्वायर खोलते हैं तो ये बनेगा one minus cos two x का होल स्क्वायर बटे चार इंटू डी एक्स। तो आई बराबर ये आपका वन बाई फोर तो रहा अचर पद, इसका हम फार्मूला खोल लेते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर एक plus b square cos square two x minus two a b यानी टू कास टू एक्स पूरे का डी एक्स। ठीक है, अब आगे समझिए, वन बाई फोर ये रहा आपका वन प्लस ये फिर आपका कास स्क्वायर टू एक्स बन गया। अब इस कास टू एक्स को किस प्रकार से करेंगे, इस कास टू एक्स को लिख सकते हैं one plus one plus cos four x बटे दो और उसके बाद माइनस का टू कास टू एक्स पूरे का डी एक्स। अब सोच रहे होंगे ये कहाँ से आया, तो ये भी देख लीजिए कहाँ से आया। कास टू एक्स बराबर two cos square x minus one, इसको हम इधर लेंगे तो ये हो जाएगा cos two x plus one, ये मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा, ये हो जाएगा कास स्क्वायर एक्स। यहाँ पर सिंगल एक्स था तो टू एक्स हो गया। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इस प्रकार से भी one plus cos two x, single x था डबल हो गया, यहाँ पर डबल एक्स था, कितना था टू एक्स था तो डबल हो गया, फोर एक्स हो गया। ठीक है, यहाँ से ये फॉर्मेट बन के आया है। अब उसके बाद यहाँ पर हम एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम लेंगे तो वन बाई फोर एलसीएम आएगा टू, ये हो जाएगा टू प्लस ये one plus cos four x minus दो दूनी चार कास टू एक्स पूरे का डी एक्स। इसको हम बाहर ले लेंगे, जो कि आएगा आपका आई बराबर वन बाई एट दो और एक तीन plus cos four x minus four cos two x into d x. इसका समाकलन करना और बाकी है, तो इसका हम लोग समाकलन करेंगे, यहीं से कर देते हैं। आई बराबर one by eight, three x का आपको पता है क्या हो जाता है, थोड़ी सॉरी थ्री है केवल, थ्री का क्या हो जाता है थ्री एक्स, थ्री एक्स और प्लस कास फोर एक्स का साइन फोर एक्स बटे four minus four cos two x का साइन टू एक्स बटे टू और प्लस में आपका सी चलेगा। ठीक है, अब ये वन बाई एट का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और इसको हम काट भी सकते हैं, दो एक अन्नम दो, हम्म, ना काटिए या काट दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए, तो आई बराबर ये हो जाएगा तीन बटे आठ x plus sine four x बटे आठ चौको बत्तीस माइनस दो बटे आठ sine two x plus c. इसको हम काटेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर, यानी फाइनल आपका आंसर आएगा थ्री एक्स बटे आठ plus sine four x sine four x बटे बत्तीस माइनस साइन टू एक्स बटे चार प्लस सी। ये आएगा आपका आंसर सत्रह नंबर फॉर्मेट का। ठीक है, ये आपका सत्रह नंबर का रहा, ये आपका साल हो गया। हाँ, एक बात और, ये क्वेश्चन आपको किताब में मिलेगा, वहाँ सॉल्व नहीं करवाएंगे, यहाँ देख लीजिए आंसर भी यही आएगा। ठीक है, अब उसके बाद हम एक क्वेश्चन आपका ये बच जाता है कास फोर एक्स, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, और इसको आपने नोट कर लिया होगा या नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई समस्या हो कोई दिक्कत हो तो आप लोग ज़रूर बताइए। ठीक है, चलिए आगे हम लोग शुरू करते हैं। आगे शुरू करने के लिए इसको हमें रफ करना होगा और अगला फॉर्मेट अपना लेंगे। ठीक है, इसको हम करते हैं रफ, और आप लोग आराम से लगाइएगा, आपका कोर्स हम पूरी तरह से समाप्त करेंगे, आप टेंशन मत लेना। ठीक है, आपको ज़्यादा जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, आपसे ज़्यादा हमें टेंशन है कि आपका कोर्स समय से कंप्लीट करवाया जाए, उसका रिवाइज करवाया जाए, अच्छे से अच्छे क्वेश्चन आपको दिए जाएं। ठीक है, तो आप लोग दिक्कत मत लेना, हम आपके साथ हैं। शुरू करते हैं अट्ठारह नंबर फॉर्मेट। ये रहा आपका अट्ठारह नंबर, जो कि दिया गया है आई बराबर cos four x into d x. अब इसको हम तोड़ेंगे किस प्रकार से, जैसे हमने साइन वाले को तोड़ा था वैसा ही तोड़ेंगे। हम्म, क्या लिखेंगे, कास स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, ये बन जाएगा। अब यहाँ पर कास स्क्वायर इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस कास एक्स का डबल कर देंगे टू एक्स बटे दो का whole square into D x. अब मत पूछिएगा ये कहाँ से आ गया, कास टू एक्स वाले फार्मूले से बनाया है, ठीक है। अब ये इसका हम होल स्क्वायर खोलेंगे तो ये आएगा one plus cos two x का होल स्क्वायर बटे चार इंटू डी एक्स। इस चार को हम बाहर ले लेते हैं वन बाई फोर, और इसका सूत्र खोल देंगे A square plus B square plus two A B यानी टू कास टू एक्स बनेगा, ये आपका बनता है, ठीक है। उसके बाद आगे one by four one plus ये रहा आपका कास स्क्वायर टू एक्स फिर बन गया, कास टू एक्स फिर बन गया। तो अब इसको हम कैसे करें, किस प्रकार से तोड़ें, इसको हम तोड़ रहे हैं one plus cos two x का दो गुना यानी फोर एक्स बटे में दो, और उसके बाद plus two cos two x, इस पूरे का डी एक्स, क्योंकि पूरे का समाकलन करना है। अब यहाँ पर हम ले लेते हैं एलसीएम, दो एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ से आएगा वन बाई फोर, दो एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा दो प्लस ये रहा one plus cos four x plus दो दूनी चार कास टू एक्स पूरे का डी एक्स। तो ये दो चौको आठ हो जाएगा, ये दो चौको कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे वन बाई एट, समाकलन दो और एक कितना हो जाएगा तीन, plus cos four x plus four cos two x पूरे का डी एक्स। अब इसका हम करेंगे समाकलन, आराम से कर देंगे। क्या हो जाएगा, आई बराबर वन बाई एट, जब समाकलन करेंगे तो थ्री का तो हो जाएगा three x, three x, cos four x का हो जाएगा साइन फोर एक्स बटे में फोर, और ये फोर प्लस का फोर कास टू एक्स का करेंगे तो साइन टू एक्स आएगा, साइन टू एक्स बटे दो प्लस सी। अब इस वन बाई एट को अंदर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये जाएगा one by eight three x plus sine four x बटे आठ चौको बत्तीस plus four sine two x two x बटे आठ दूनी सोलह प्लस सी। इसको हम काट सकते हैं, दो चौको आठ कट जाएगा, तो आई बराबर ये हो जाएगा थ्री एक्स बटे आठ प्लस साइन फोर एक्स बटे बत्तीस प्लस साइन टू एक्स बटे फोर प्लस सी। ये रहा आपका फॉर्मेट नंबर 18 का आंसर। ठीक है, इस प्रकार से हम इन ऐसे फॉर्मेटों को सॉल्व करेंगे प्रश्नावली 7.3 में। अगर आपने यहाँ तक की क्लास देख ली तो समझ लीजिए कि कल की क्लास बिल्कुल सिंपल होने वाली है, बिल्कुल सिंपल। ठीक है, तो हम लोग एक थोड़ा सा फॉर्मेट कुछ अलग ले ले, क्या अलग ले लेते हैं, क्या फॉर्मेट अलग लेंगे अभी देखते हैं। इस x की जगह पर कुछ अलग टाइप का, अलग टाइप का क्या लेंगे, इसको पहले आप नोट कीजिए, इसको पहले आप थोड़ा सा नोट कर लीजिए और आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे। आगे चर्चा करने के लिए हमारे पास पर्याप्त जगह होनी चाहिए, वो इसको हमें रफ करना होगा। अब रफ कर देते हैं। अब कुछ अलग फॉर्मेट होगा, घात आपकी वही रहेगी, बस x की जगह पर कुछ अलग कर देंगे। ठीक है, x की जगह पर कुछ अलग करेंगे। क्या अलग करेंगे, ये आपका 19 नंबर हो जाता है। कौन सा 19 नंबर फॉर्मेट, साइन फोर एक्स है तो यहाँ पर लिखेंगे साइन फोर एक्स की जगह पर हम कर देते हैं five x into d x. कोई समस्या? कुछ भी नहीं। थीटा की जगह पर कुछ भी आ सकता है। ठीक है, तो आपको घबराना नहीं है। बस इसको क्या करें, लिखते हैं इसको आई बराबर साइन स्क्वायर फाइव एक्स का whole square into d x. तो ये हो जाएगा, इसको तोड़ते हैं किसमें है, वन माइनस कास, यहाँ पर जो भी होता है उसका दो गुना यहाँ पर हो जाता है दस एक्स बटे दो का whole square into d x. अब उसके बाद इसका हम होल स्क्वायर खोलेंगे जो कि आएगा वन माइनस कास दस एक्स का होल स्क्वायर बटे में चार इंटू डी एक्स। तो ये हो जाएगा वन बाई फोर, इसका होल स्क्वायर खोलेंगे वन माइनस यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर एक का स्क्वायर एक प्लस बी स्क्वायर यानी cos square ten x minus two a b यानी कि कास टेन एक्स पूरे का D x. अब ये फिर आपका स्क्वायर वाला फॉर्मेट मिल गया, फिर उसको वैसा ही हम लोग तोड़ेंगे, one by four one plus, इसको लिख सकते हैं वन प्लस कास दस का दो गुना यानी कि बीस एक्स बटे में आपका दो, ये आपका एक्स है, बटे में आपका दो माइनस का टू कास दस एक्स इंटू डी एक्स। पूरे में ले लेते हैं एलसीएम, पूरे में क्या ले लेते हैं एलसीएम। एलसीएम कितना आएगा, दो ही आएगा, तो हो जाएगा वन बाई फोर, और एलसीएम दो लेंगे तो ये हो जाएगा दो प्लस दो प्लस कास बीस एक्स माइनस का टू कास टू क्या, ये फोर हो जाएगा, फोर कास दस एक्स, ये आपका दस है, ठीक है, दस एक्स पूरे का डी एक्स। इस दो को बाहर ले लेंगे तो हो जाएगा वन बाई एट समाकलन, ये दो कैसे हो गया, ये दो नहीं होगा, ये वन ही रहेगा, तो दो और एक कितना हो जाएगा तीन प्लस कास बीस एक्स माइनस फोर कास दस एक्स, फोर कास दस एक्स बटे में, बटे में क्या, बटे में कुछ भी नहीं रहेगा क्योंकि हमने इसको दो बाहर ले लिया, और पूरे का डी एक्स, पूरे का क्या हो जाएगा डी एक्स। अब आगे, अब केवल समाकलन करना बाकी है और कुछ नहीं। तो वन बाई एट थ्री का हो जाएगा थ्री एक्स प्लस कास बीस एक्स का हो जाएगा साइन बीस एक्स बटे बीस माइनस फोर कास दस एक्स का हो जाएगा साइन दस एक्स बटे दस और प्लस सी। इस वन बाई एट को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आठ थ्री एक्स बटे आठ प्लस साइन बीस एक्स बटे आठ दूनी सोलह यानी एक सौ साठ प्लस चार साइन दस एक्स बटे दस आठे अस्सी प्लस सी। इसको काटेंगे ये बचेगा बीस। तो आई बराबर थ्री एक्स बटे आठ प्लस साइन बीस एक्स बटे एक सौ साठ और प्लस साइन दस एक्स, ये एक्स रहेगा, ये एक्स रह गया है, ठीक है, बटे में बीस प्लस सी।
ये होगा आपका 19 नंबर फॉर्मेट का आंसर। अब 20 नंबर आपके लिए, जो 20 नंबर है वो आपके लिए किस रूप में, कास के रूप में, यानी आई बराबर कास फोर, यहाँ पर फाइव एक्स है, यहाँ पर केवल हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, मात्र three x into d x. ये आपका रहेगा होमवर्क में, ये आपका रहेगा होमवर्क में, ठीक है। अब आप कमेंट्स करके बताइए, अब आपको कमेंट्स करना है, कमेंट्स करके बताइए आज की क्लास कैसी रही। क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब फटाफट कर लीजिएगा, ठीक है। साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जैसे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने यार दोस्तों के पास हर साइड में शेयर कीजिएगा, जिससे उनकी भी तैयारी प्रॉपर वे से हो सके, ठीक है। और कल की क्लास में हम लोग 7.3 सॉल्व करेंगे, जो आपको बिल्कुल रसगुल्ला वाली फीलिंग आएगी, ठीक है। तो कल की क्लास का वेट कीजिए, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।